जो लोग इस वीडियो को देखने के बाद में चैनल को सबस्क्रेब में करते हैं वो तीन दिन में गायब हो जाते हैं हेलो दोस्तों अरहूप आप सभी लोग ठीक होंगे तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक रियल इंसीडेंट पर बेज्ड मुवी हैं तो आप अगर चैनल पर नहे हैए और चैनल को साब्स्राइब नहीं किया है तो अभी चैनल को स्बस्राइब करके बिल्ल केशन औल कर लिजे मूवी की स्टार्टिंग में एक कार की डिक्की में जे नाम की एक लड़की बंदी हुई थी उसके हाथ पेर और मुह सब बंदा हुआ था वो भागने की कोशिश कर रही थी लेकिन वो किड्नाप करने वाल आदमी बस सिगरेट पी रहा था और फिर उस डि एबी के साथ में सिगरेट प्या करती थी या एबी उसे शाम को अब बार में चलने को कहती है और उसके पास बार में जाने के लिए एक फेक काईडी कार्ड भी था क्योंकि जे अभी भी 18 साल की नहीं हुई थी जे के पिताओ को पता था कि वो सिगरेट पीती है लेकिन वो 18 साल की नहीं हुई थी और यह सब उसके लिए एक नया एक्सपिरिंस था वहां पर दोनों शॉट्स लेते हैं एंड एन एबी की नजर एक चार्मिंग लड़के पर पड़ती है जो कि फायर फाइडर की ड्रेस पेने हुए था और उसके लिए ट्रिंक ओफर करता है जिसके पर दोनों में बाच्चित होती है और अब यह लड़का जे को घर तक छोड़ने के लिए राइड ऑफर कर रहा था दोनों कार से जेक कैना गर जिए लेकिन जेक के गर बाला अजीब लगता है और हो देखती है कि जिस कार में वो बेटी है उसमें उस लड़के की बहुत सारी युनिफॉर्म है जोकी नकली है और हो भागने की कोशिश करती है और जल्दी ही वो आदमी उसे पकड़ लेता है और अचानक सब ब्लैंक हो जाता है सीन कट होके एक प बॉब वहां मोज़े दोनों को मार डालता है सीन फिर से जे पर आता है जोकी अब एक ट्रक में बेटी हुई थी और वहां पर और भी कई सारी लड़किया थी उसे नहीं पता था कि उसके साथ क्या होने वाला है ट्रक एक जगह आकर उपता है जहां एक आदमी उसे खीच कर बाहर निकलता है वो अब एक ऑपरेशन थेटर में थी जहां पर एक बुड़ी नर्स आती है जो कि जे को एक इंग्जेशन लगाती है और जे बुस डर के मारे चिल ला रही थी जे की जब नीद खुलती है तो वो एक छोटे से रूम में थी जहां पर और भी कई लड़किया बंक बेट पर थी फिर वहां कुछ अलाउंसमेंट होता है और हम देखते हैं कि वहां एक दून ही बलके कई सारी लड़किया है जिनकी उमर चोटी से लेकर बड़ी तक है और उने बस नाम के कपड़े पेने थे और यहां पर बॉब आता है जो कि सभी को कुछ गिफ्ट देता है जे अभी भी अंदर थी वो बाहर नहीं आती और देखती है कि क्या चल रहा है बॉब सभी को एक बिल्ले का बच्चा देता है जे अभी भी बाहर नहीं आती और बॉब लड़केओं के साथ बात्रूम में थी वो नहाने जाती है जिसके बाद एक नर्स सभी लड़केओं को चेक कर रही थी और फिर उन्हें कुछ ड्रग दे जाता है सबी अपना लंच करती है और सबी लड़किया अपनी अपने केट से खेल रही थी क्योंकि उनके लाइफ में बस अब एक यही खुशी थी कुछ दिन बीता है और एक दिन वोग नाम का आदमी कुछ लड़कियों को सिलेक्ट करके कही ले जाता है और उनमें जे को भी सिलेक्ट किया जाता है उसे एक वेन में डालके एक अन्नошन फ्लेश पर ले जाय जा रहाता उसे लेदर के ड्रज पेना कर उसे फीर एक प्लेश पर लाय गाता और केम dimension के सामने बांद देते हैं जे के साथ जो भी हो रहा था वो उसके लिए बहुत गिनोना था और उसे जबर ज़ती ये करना पड़ रहा था उसे रिकॉर्ड किया जा रहा था और तो और उसे अपने क्लाइंट्स को सर्विस भी देना थी जो कि उसने कभी सोचा भी नहीं था और इसी रात को जे अपनी र जोन के पास अकेला छोड़के वाग बात्रूम में जाकर ड्रक्स ले रहा था तब भी उसे वहाँ पर चिलाने की आवज आती है वो देखता है कि जोन जमीन पर पढ़ा है और जे उसे चोट पहुचा कर भाग गई थी जे ने जोन के प्राइविट पार्ट को काट लिया था और उसका मूँ पूरा कून से लाल हो रहा था उसके कपले पूरे खुले वे थे और वो भाग रही थी लेकिन वाग उसे पकड़ लेता है वो एक घर में गुजग गई थी जहांपर दो लेडी कौफी इंजोई कर रही थी और वाग कहता है कि वो एक पुलिस ओफिसर है जो हम देखते हैं कि एक साल बिता जाता है जे भी अपने परिवार को बूल कर अपनी इस नई जिंदगी को एकसेप्ट कर लेती है और अब उसका नाम जे से इडन हो गया था उसे लगातार इंग्जेक्शन दिये जा रहे थे वहां पर उसकी प्रिंसिला बेस्ट फ्रेंड बन प्रिंसिला को गसीट कर ले जाता है शाम के समय देखते हैं कि जे अब एक साल में इस काम को करने में परफेक्ट हो गय थी अब वापस लोड़ते समय एडन वैन में अपने हिल्स को तोड़के चुपा लेती है इडन जब रूम में आती है तो देखते है कि प्रिंसिला कहीं नहीं दिख रही थी शायद उसे भी मार कर फेक दिया गया होगा इडन रात को अपने चुपाई हुई सेंडल निकाल कर लाना पर अटेक कर देती है और उससे अपने डेट की दी हुई रिंग वापस ले लेती है वहाँ पर गाट साते हैं और रूम छुडाते हैं फिर वोन इडन को खीच कर दूसरे कमरें मिले जाता है और वो इडन से इंप्रेस हो गया था वो उसे पनिश्मेंट के रूप में इडन को अपने रिंग निकलने के लिए बोलता है और ठीक इडन को मजबूरी में ऐसा क कुछ भी पोलती है कि वो बस यहां का एक नोकर है इडन उसे फजाना चाह रही थी लेकिन वो नहीं फजता अब कुछ दिनों के बाद इडन को बाकी लड़कों के साथ एक पार्टी में ले जाए जाता है जहां पर उन्हें सर्विस देना थी पार्टी खतम होने के बाद व यहां से वो अपनी रिंग को निकालती है जो कि वोग के कहने पर उसने निगल लेती जिसका दोकर वो वापस पहन लेती है क्योंकि इसी से उसे अपनी पुरानी लाइफ और पेरेंट के बारे में पता था धीरे दीरे एडन के लिए सब कुछ बदल रहा था वोग उसे क्ला रखा गया था वो एक बड़ा सा वेरहास था और वहाँ पर उनसे प्रोस्टूशन का काम करवाया जाता था लाना को कस्टमर के कॉल्स अटेंड करने की जौब मिली थी लेकिन वाग अब इडन को वो काम दे देता है जिससे कि लाना गुसा होती है और सब समझ रहते हैं कि वाग इडन के करीब आ रहा है इडन अपना काम बहुत अच्छे से करती है ताकि वो उसका विश्वास जीद सके और इदर हम देखते हैं कि बॉब एक सेमिनार में है और वो हीमन ट्रेफिकिंग और ड्रक के ओपर इस पिच दे रहा है जिसके बाद में एक आफिसर उसे मिल करता है जो कि हीमन ट्रेफिकिंग पर ही काम कर रहा था वो बॉब से उस केस के बारे में पूछता है जब पुलिस आफिसर को मार दिया गयता है जो कि असल में बॉब नहीं किया था और वहाँ पर मिली उस लड़की के पेर में ट्रेकर था जिससे की असली गुनादार तक प लाशे भी थी जिने वो ठिकाने लगाने के लिए लाया था और इन में से एक लाने की लाश थी वो उसे बीच लेक में लाकर पानी में डाल देते हैं और एक बार फिर बॉब वॉब की इंसल्ट करता है जिससे गुस्से में आकर वॉब बॉब को पीछे से अटेक करता है औ एडन को अब वाश्रूम जाना था और वो अंदर जाकर दिखती है कि उस घर में एक छोटा सो अपरेशन थेटर था इडन को महाँ पर एक रूम का दर्वाज भी खुला हुआ दिखता है जिसके अंदर प्रिंसिला थी और वो अपरेगनेंट थी प्रिंसिला को महाँ पर में बॉब की बनने की खबर थी लोटता समय एडन ड्राइव कर रही थी और वो उससे पूछता है कि क्या उसने घर में कुछ देखा और वो उसे बस उस ऑपरेशन थेटर के बारे में ही बताती है वो फिर भी कुछ अजीब लग रहा था वो उसे कार रोकने को कहता है और फ इडन के भरोसे के जाच कर रहा था बॉब को मारने के बाद में सब कुछ बदल गया था वो स्वेर हाउस का ध्यान अब वो रखता था और वो अपने गार्ट्स को पनिश्मेंट दे देता था वो उस वेर हाउस को कहीं ओर शिफ्ट कर रहा था क्योंकि पुलिस अब उन तक पूँच सकती थी। इधर इडन नर्स के पास जाती है जो कि उसे एक स्टोरेज हाॉस पर ले जाती है जहां पर लडकिों के पुराने सामान थे फिर सबी कट्रक में भर के कहीं ले जाया रहा था लेकिन्स ट्रक में इडन नहीं थी। वोग कहता है कि इडन बहुत लगी है क्योंकि वो उन लड़कियों के साथ नहीं जा रही है बलकि वो वोग के साथ है वोग ट्रग से यह सिलिबेट करना चाहता था लेकिन पहले वो बातुम जाता है और यही मुक्का था इडन का कुछ कर देने का वोग जब बात्रूम में था तो इडन किचन से कीले मारने का स्प्रे लाकर उसे वोग के ड्रग वाले पाइप में स्प्रे कर देती है और उसे पीने के बाद वें वोग बेहुश हो गया था फिर एडन अपने पेर के ड्र्कर काटती है। और वोग का केश लेकर मास से कुछ इंजेक्शन को ले लेती है और वोग की गाड़ी लेकर मासे भाग जाती है। लेकिन वो अपने घर नहीं जाती वो पहले उस घर जाती है जहां पर प्रेगने प्रिंसिला को कैद किया हुआ और जिस आदमी ने प्रिंसिला को केट क्या था वो उस आदमी को पेसे के बदले उसे छोड़ देने के लिए बोलती है लेकिन वो आदमी नहीं मानता और इसलिए एडन उसे वो इंग्जेक्शन दे कर माड़ती है अब इडन प्रिंसिला को उसकेट से आज़त कराती है और दोनों कार से जा रहे थे फिर इडन रास्ते में कार को रुकती है और पब्लिक फोन से अपने घर पर कॉल करती है इडन के पेरेंट्स उसकी आवाज सुनके उसे पेचान जाते हैं जो कि उसका नजाने कब से इंतसार कर रहे थे फिर वो उसके असली नाम जेसो से पुकारते हैं और एडन बस रोए जा रही थी क्योंकि उसे किसी के मुझ से अपना असली नाम सुने बहुत टाइम हो गया था और यहीं पर ये मूवी एंड हो जाती है दोस्तो असल में ये मूवी चौंग की लाइफ पर बेजड है जो कि असली जे है किम साउथ कोरिया में पैदा हुई थी और उससे युएसे से किडिनेप कर लिया गया था चौंग कीम आज एक एक्टिविस्ट है और हुमन ट्रैफिकिंग के अगेंस्ट काम करती है